हे गाइस welcome back स्वागत है एक बार फिर से आपका Poultry Kishaan के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज हमारी जो फार्मिंग है, जो हमारे फार्म पे जो मुर्गा पड़ा है, उसको है अट्ठारहवां दिन, ठीक है। अट्ठारहवें दिन हमने ये जो बच्चा है, ये जो दूसरे फार्म है हमारा साइड में, वहाँ से शिफ्ट किया है। आप देख सकते हैं कि ये जो बच्चा है आराम से यहाँ पर फीडिंग और जो दाना है ड्रिंकिंग वो करना स्टार्ट कर दिया उसने। तो कोई भी हमें आ, मतलब ऐसा इशू नहीं हो रहा है, क्योंकि अभी जो गर्मी नहीं है, अभी हम इसमें दिन को ही इसमें शिफ्ट कर दे रहे हैं। लेकिन दोस्तों हमेशा याद रखना, अगर आपको एक फार्म से दूसरे फार्म में बच्चा शिफ्ट करना हो तो रात का समय सबसे बेस्ट होता है, क्योंकि बच्चा आराम से रिलैक्स बैठा होता है। क्योंकि जब वहाँ से बच्चा उठकर आएगा तो यहाँ पर क्या होता है, बच्चे को थोड़ा सा दिक्कत का सामना करना पड़ता है। तो ये जो आप फार्म देख रहे हैं, ये मेरा जो फर्स्ट फार्म है। सेकंड फार्म मेरा जो जो बराबर में है वो मैं आपका विजिट कराऊंगा। तो अट्ठारहवां दिन है, अट्ठारहवें दिन हमारा जो पोजीशन है बहुत ही बढ़िया है, हमें किसी भी चीज़ की दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ा। अपडेट इसलिए नहीं आया बीच बीच में क्योंकि बहुत सारे ऐसे चीज़ हो गई थी हमारे आसपास कि हम वीडियो बनाने में असमर्थ थे। असमर्थ इसलिए, एक फार्म जो हमारे यहाँ से कम से कम होगा 20-25 किलोमीटर, भैया उसने अपने फार्म में आग लगा ली, ठीक है। उसका आग नहीं लगाई, मतलब क्या हुआ कि एक फार्म पे उसका काम चल रहा था, वेल्डिंग का काम चल रहा था, हवा उस दिन बहुत तेज़ थी, हमारे फार्म पे भी बहुत तेज़ तेज़ थी। तो उसने जैसी कटर का इस्तेमाल किया अपने फार्म में, उसके जो वेल्डर था, तो वहाँ से चिंगारी उठकर उसके जो साइड वाले फार्म में वहाँ पर वो आ गई। इससे क्या हुआ, उसका जो फार्म था पूरा जल गया। वीडियो भी आपने देखा होगा। लेकिन उसने एक फार्मर ने थोड़ा सा ये गलत किया कि उसका जो उसमें प्राइवेट बच्चा था, लेकिन उसने सोचा कि मैं अपना किसी तरह से जो नुकसान है उसको रिकवर रिकवर कर लेता हूँ कंपनी का नाम लेकर। पर दोस्तों जो गलत है वो गलत होता है, ऐसा नहीं करना चाहिए आपको। अगर आप ईमानदारी से काम करोगे ना तो हंड्रेड वन परसेंट आपको फ़ायदा होगा। अगर अभी इसमें आपने बेईमानी करनी स्टार्ट कर दी तो एक एक लॉट में बेईमानी करोगे, दो में करोगे, तीसरे बार में आपके इस फार्म में ना घास उगेगी, घास, ठीक है। मैंने बहुत सारे ऐसे फार्म देखे हैं जो सोचते हैं यार बहुत ही बढ़िया पैसा आया, हमने बीस हज़ार का कंपनी का बेचा और पचास हज़ार हमारा वैसे आ गया कंपनी से, तो सत्तर अस्सी हज़ार बच गया हमारा तीन हज़ार बच्चों पे। तो भैया ऐसा करोगे तो हमेशा ही घाटा होगा, ठीक है। अभी देखिए मेरे जो फार्म है, मैं ये बात तो चलो मैं किसी और वीडियो में बताऊंगा कि क्या पोजीशन था उस फार्म का, क्या हुआ। वैसे उस पर एफआईआर हो चुकी है, मुकदमा लिखा गया है उसका, जेल जाएगा। लेकिन आप लोग इस तरह से कभी भी इस तरह से काम नहीं करना चाहिए। अपडेट ये है कि जो हमारे फार्म में जो नीचे वाली लाइनिंग थी, नीचे जो आप देख सकते हो, ये पहले नीचे थी टंकी, लेकिन अब हमने इसको ऊपर कर दी। और ऊपर करने का भैया सीधा सीधा कारण ये था कि हमारे पास जो लेबर आती थी खाद निकालती थी और दूसरा जो गुड़ाई करने वाले थे तो अक्सर वो हमारे इस पाइप को तोड़ दिया करते थे। अब जब तोड़ देते तो भैया रिपेयरिंग हमको करनी पड़ती थी, नीचे गीला हो रहा था, तो इस इसलिए भैया हमको मजबूरी में इसको ऊपर करना पड़ा, वरना नीचे का रिजल्ट काफ़ी अच्छा है। अब ऊपर हमको इसमें क्या करना पड़ेगा, एक कपड़ा हमको लगाना पड़ेगा, इसमें लपेटना पड़ेगा, जिससे कि ये पाइपलाइन गर्म ना हो, ठीक है। तो ये काम हम ज़रूर करेंगे। और आप देख सकते हैं अभी ये इस वाले खाने में हमारा सात सौ, साढ़े सात सौ के आसपास बच्चा आ चुका है। एक खाना हम बीच में लगाएंगे, एक खाना आगे लगाएंगे, तो इससे हम बाईस सौ, तेईस सौ इसके तेईस सौ के आसपास हम बच्चा इस फार्म में पहुंचाएंगे, ठीक है। तो अभी हम आपको सेकंड फार्म की स्थिति दिखाते हैं। तो ये पूरी फिटिंग देखिए मैंने अपने आप खुद कर ली है <laughs> क्योंकि आपको पता है कि पेशे से हम इंजीनियर हैं और इंजीनियर कहीं भी एक पैसा अपना ख़राब नहीं करना चाहेगा, जो भी चाहेगा अपना पैसा बचे किसी भी तरह से। तो आप देख सकते हैं ये हमारा पूरा फार्म आपको दिख सकता है, दिख रहा होगा। अभी हमने बीच बीच में हल्के हल्के पर्दे ड्रॉ डाउन कर रखे हैं और पूरे डाउन इसलिए नहीं कर रखे भैया, अभी नई भूसी है, अभी बच्चे पे कोई भी इसमें गैस नहीं बन रही, कुछ नहीं बन रहा, तो बिल्कुल बच्चा रिलैक्स होके बैठा है, बच्चा डिस्टर्ब नहीं हो रहा, बच्चा डर नहीं रहा, तो मॉर्टलिटी नहीं होगी, ठीक है। तो चलिए अभी हम आपको आगे भी दिखा देते हैं आगे क्या स्थिति, क्या पोजीशन चल रहा है। तो तो चलिए ये है हमारा जो फार्म है, सेकंड फार्म है। यहाँ पर हमने भैया पर्दे बिल्कुल ओपन कर रखे हैं, अभी आपको कंडीशन दिखा देता हूँ। तो ये जो फार्म है ये बड़ा ही हमारा बढ़िया फार्म है और इस फार्म में हमारा काफ़ी साथ भी दिया है और कभी-कभी इसमें मॉर्टलिटी हो जाती है। गर्मी में हम बहुत अच्छा जुगाड़ करने वाले हैं जिसमें इसकी मॉर्टलिटी नहीं होगी। तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये हमारा जो चिक्स है ये आज अट्ठारहवां दिन है और चिक्स एकदम हैप्पी है, निप्पल से पानी पी रहा है आराम से, कोई भी दिक्कत नहीं आई आ, आ रही है, कोई भी इशू नहीं आ रहा, आराम से दाना पानी ले रहा है। और आप देख सकते हैं कि पूरा फार्म मैंने यहाँ से बच्चा शिफ्ट कराया है और अभी थोड़ा सा बच्चा मैं वहाँ से भी निकलवाऊँगा, जिससे क्या होगा कि जो स्पेस है वो काफ़ी मिल जाएगा बच्चे को और हमको कोई भी दिक्कत आएगी नहीं है। वैसे इस जो ये समय होता है इस समय में फार्म में कोई भी परेशानी नहीं आती है। यहाँ ज़्यादा कंजेस्टिव है तो इनको स्पेस देना हमको ज़रूरी है, अगर स्पेस नहीं देंगे तो बच्चा ज़रूर मरेगा। जैसे कि यहाँ देख रहे हो ना, यहाँ बिल्कुल खाली खाली है। इस तरह अगर फार्म रहे तो काफ़ी बढ़िया होता है, बहुत अच्छा आपका रिजल्ट भी जाता है, कोई भी इशू नहीं आता है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं ये जो पूरा फार्म है आपके सामने मैं विजिट करा रहा हूँ, सब कुछ ठीक चल रहा है, सब कुछ बढ़िया चल रहा है, सब कुछ ओके है, ठीक है। कहीं से कहीं भी दिक्कत नहीं है हमारे फार्म पे। और भैया देखिए मेहनत कर रहे हैं, मेहनत के साथ साथ हम इसमें बड़ा ध्यान दे रहे हैं। और मेडिसिन अगर की बात की जाए तो भैया इस बार जो मेडिसिन है बहुत ही कम यूज़ किया गया है। इस बार हम जो यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि दरअसल इकोलाई की प्रॉब्लम से हम थोड़ा सा डरे हुए थे, क्योंकि पिछली बार काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ गई थी, तो हमने क्या इस बार एसिटिक एसिड हमने इसमें लगा रखा है, लेकिन वो आपको एक चीज़ मैं बता देता हूँ, वो एसिटिक एसिड थोड़ा सा वेट को लॉस ज़रूर करता है अगर उसको ज़्यादा आप मात्रा में लगा देंगे, वरना तो वैसे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर एसिटिक एसिड अगर आप लगा रहे हैं तो थोड़ा सा आपको दिक्कत का सामना करना पड़ेगा वेट का, ठीक है। तो अभी देखिए जो कर्टन है कर्टन है वो हमने इधर से पूरा खोल रखा है। आ, हवा तेज़ नहीं है, हवा बिल्कुल नहीं चल रही है, ज़ीरो हवा इस टाइम है। तो हमें क्या है कि बच्चे को पूरा इन्वायरमेंट मिल रहा है अच्छा आ, खेलने का, कूदने का, खाने का, पीने का। तो कोई भी इसमें हमें आ, ऐसा नहीं है कि हमको इसमें अगर पर्दे लगा देते तो क्या होता कि बच्चा एकदम से बड़ा दिक्कत में आ जाता, गर्मी लगने लगती। अभी इस बार क्या हमने इस इसके ऊपर फूस भी डलवा रखा है अपना, तो इतना ऊपर से टेम्परेचर नहीं आ रहा है, जो नॉर्मल बाहर टेम्परेचर है उससे डाउन टेम्परेचर हमारा फार्म में है, ठीक है। <clears throat> तो लेकिन अभी जो इसके बाद जो बैचेस आने वाले हैं बड़े ही चैलेंजिंग बैचेस रहेंगे, ठीक है। हमारा जो निप्पल सिस्टम है वो भी सही से काम कर रहा है, आप देख सकते हैं ये जो पानी है ये भी सही से चल रहा है। इसकी जो क्लीनिंग थी हर हफ्ते हम करते हैं, क्लीनिंग कैसे करते हैं इस पर वीडियो अलग से आ जाएगा एक दिन, ठीक है। ये क्लीनिंग हम इसमें, क्योंकि हमारा इसमें बड़ा फ़ायदा बड़ा होता है, लेकिन भैया <clears throat> इसका एक हमको बड़ा ही नुकसान ये लगा है कि जब भी लिफ्टिंग होती है ये कहीं ना कहीं से इसको जो लेबर है वो ब्रेक कर देती है। अगर निपिल सिस्टम आप लगा रहे हैं तो ये जो हमने हाथों से लगा रखे हैं ना, हाथों से ऊपर नीचे करते हैं, इसके पूरा बेंचिंग सिस्टम लगाना चाहिए, एकदम से पूरी लाइन ऊपर पूरी नीची, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है उसमें। दूसरा ये है कि इनके बीच में जो हमने लोहे का इस्तेमाल नहीं किया है, ठीक है, सपोर्ट के लिए, वो ज़रूर लगाना चाहिए, नहीं तो पाइपलाइन तिरछी हो जाती है। देखिए हमने थोड़ा बहुत हमारी ऊपर नीचे हो रही है तो क्या होता है कि हम ऊपर नीचे करते हैं, पाइप मुड़ जाता है, तो वो ना हो इससे, इसलिए आपको इस चीज़ का ध्यान रखना। अगर काम कर रहे हो तो सही से करें। अब भैया हमारे पास तो उस टाइम पैसा नहीं था तो हमने लगा दिया, अभी काम चल रहा है हमारा तो हम चला रहे हैं, लेकिन आप अगर काम करें तो थोड़ा सा हिसाब बनाकर करें। अगर निपिल सिस्टम लगा रहे हैं, निपिल सिस्टम काम करेगा, बढ़िया काम करेगा, लेकिन एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, गर्मी में जो इसका रिजल्ट है वो कम से कम 100 ग्राम का आपका डिफरेंस अंतर आएगा आएगा, यानी दस, जो दो दस सौ ग्राम है वो माइनस जाएगा आपके निपिल वाले में, 100 ग्राम प्लस जाएगा आपके उधर वाले फार्म में जिसमें ऑटोमेटिक ड्रिंकर है। तो ये चीज़ हमको स्टार्टिंग देखिए जब प्रैक्टिकल करते हैं तभी चलती है पता, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि नहीं जाता डिफरेंस, लेकिन अधिकतर अगर बर्ड को आपने सही से पानी पानी दे दिया, सही से पानी वानी पिला दिया उठा के बार बार, तो नहीं जाएगा। अगर नहीं, अगर बर्ड अपना पानी पी रहा है तो 100 ग्राम का बिल्कुल अंतर आपका जाएगा जाएगा। तो <clears throat> ये हमने साइड से पूरा खोल रखा है, ठीक है। तो अभी ये जो फार्म में जो बच्चा है अभी थोड़ा सा शिफ्ट उस फार्म में भी होना है। तो चलिए एक बार मैं आपको उधर एक बार और दिखा देता हूँ। और मैं एक चीज़ और आपको बताना चाहता हूँ दोस्तों, गर्मी में जो जो आप फार्म में बच्चा पालते हो ना, वो बड़ा ही रिस्की होता है, क्योंकि एक दिन आपका, एक दिन आपकी जो पैंतीस दिन की मेहनत है उसको ख़राब कर सकता है। तो जब भी आप देखिए वीडियो कंटिन्यू देखें, इस बार बहुत कुछ हम चेंज करने वाले हैं अपना, कि हम अपना इतना बढ़िया हम जुगाड़ करने वाले हैं कि जिससे कि हमारा जो फार्म है ना, उसमें गर्मी से बच्चा ना मरे भैया, ठीक है। गर्मी से बच्चा मरता है तो एक दो नहीं, तीन सौ, चार सौ, साढ़े चार सौ के समथिंग बच्चे की परसेंटेज चली जाती है एक ही दिन में। <clears throat> आपके पूरे महीने में उतनी मॉर्टेलिटी नहीं होगी जितनी कि आपका एक दिन में मॉर्टेलिटी हो जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए आपका आपका जो ये फार्म आप देख रहे हैं, ये एकदम से बढ़िया फार्म है यार, बहुत ही बढ़िया फार्म है। मैं सबसे बोलता हूँ कि अगर आपको फार्म बनाना ही है ना, तो ये वाला फार्म बना लीजिए, ठीक है। देखना नहीं है, हम अगर गर्मी में देखते नहीं कि हमारा बच्चा कहाँ पड़ा है, क्या है, क्या कर रहा है, कुछ नहीं देखते, बढ़िया काम हमारा चलता है। तो दाना पानी हमने फीडर वीडर सब लगा रखे हैं, ओके कर रखे हैं, बस हमको अब यहाँ से बच्चा वहाँ से शिफ्ट कराना है। तो लेबर अपना काम कर रही है। तो ये आज का अपडेट था दोस्तों। अट्ठारहवें दिन का बच्चा है, वजन भी हमारा सात सौ प्लस चल रहा है, ठीक है। हमको कोई भी इसमें अभी दिक्कत नहीं लग रही है। रिजल्ट हम इसका जरूर बताएंगे। हम अपनी सारी चीज़ें आपके सामने ओपन करते हैं। कोई भी परेशानी हो, कोई भी दिक्कत हो, कोई भी अगर क्वेश्चन हो तो नीचे आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय जवान, जय किसान।